सब guys welcome back to our YouTube channel और आज हम कोई वॉच की अनबॉक्सिंग नहीं करेंगे, कोई एयरपॉड की अनबॉक्सिंग नहीं करेंगे, आज हम करेंगे एक लैपटॉप की अनबॉक्सिंग। क्योंकि गाइस एक पर्सनल प्रॉब्लम थी, क्योंकि मैं बहुत सर्च कर रहा था कि यार कौन सा लैपटॉप बेस्ट है फॉर वीडियो एडिटिंग और IN INDIA, क्योंकि आपको बहुत सारे रिव्यूज़ मिल जाएंगे बाहर के भी, कौन रहेगा आपके लिए, बट INDIA में कौन सा रहेगा और MacBook Pro ही क्यों ले, macbook Air क्यों नहीं ले। तो आज इन सब क्वेश्चंस के आंसर मैं करूँगा, क्योंकि मेरे को काफ़ी कंफ्यूजन हुई थी, तो मैंने इसलिए ये वीडियो बनाई है ताकि जो भी लोग बंदा ऑनलाइन वीडियो सर्च करे तो उसको एक मिल जाए और हेल्प हो सके as per the specific INDIA purpose के लिए। सो गाइज अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नोटिफिकेशन बेल आइकन भी ऑन कर दीजिएगा। अब सीधे चलते हैं हमारे लैपटॉप की। सो गाइज देख सकते हैं ये है macbook Pro, ये एम वन चिप वाला है, ट्वेंटी ट्वेंटी एडिशन है ये हमारा। MacBook Pro लिया था मैंने, और ये सिर्फ और सिर्फ गाइज मैंने इसी पर्पज़ से लिया। मैंने काफ़ी रिसर्च करी इसके ऊपर कि कौन सा लैपटॉप बेस्ट है for video editing, for long term use, और जो कि आपके मतलब कलर ग्रेडिंग वगैरह में भी हेल्प कर सके आपके ए टू जी। मतलब लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस भी तो देखना पड़ेगा guys. If you are investing nearly one point two lakhs तो फिर उसके लिए हमारे को देखना भी पड़ेगा ना कि क्या खरीदे क्या नहीं। तो उसके लिए प्रॉपर ये वीडियो है और आप प्लीज़ एंड तक देखिए, एक एक क्वेश्चन का आंसर करूंगा मैं ढंग से। हमारा पहला क्वेश्चन चलेगा कि वाई MacBook Pro, उसके बाद गाइज दूसरा चलेगा कि INDIA के लिए स्पेसिफिक मैंने MacBook Pro क्यों कहा, macbook Air भी तो हो सकता है, और वीडियो एडिटिंग के लिए मैंने क्यों कहा और कोई क्यों नहीं कहा, मैंने इतने सारे लैपटॉप जो अवेलेबल है वो भी तो हो सकते हैं ना। तो गाइज इन तीनों क्वेश्चंस का आंसर मैं करूंगा। गाइज अब स्टार्ट कर लेते हैं हमारा हम अनबॉक्सिंग से। हमारा ये देख सकते हैं हमारा MacBook Pro है, थोड़ा भारी बॉक्स और मुश्किल सा भी है इसका ओपन करना। करेंगे हम अनबॉक्सिंग करी। ये हमारा MacBook Pro निकालेंगे हम इसको, ये निकाला हमने लैपटॉप। ये गाइज मैं थोड़े टाइम से यूज़ कर रहा था, मैं देख रहा था कि वर्थ इट है कि नहीं ये चीज़, आपको ढंग से रिव्यू भी तो देना था कि why MacBook Pro is worth it not any other laptop. तो मैंने वीडियो एडिटिंग कर रहा था, काफ़ी मैं इसको यूज़ कर रहा था, मेरे को एक महीना हो चुका है तो मैं इसको प्रॉपरली यूज़ कर रहा था। ये हमारा अडाप्टर मिला इसके साथ, ये हमारा लैपटॉप प्रॉपर ये अडाप्टर है हमारा। और गाइज ये हमारी है डाटा केबल जो इसके साथ मिलती है चार्जिंग वाली। और गाइज ये आपको मिल जाएगा सिक्सटी वन वॉट का पावर अडाप्टर है गाइज ये। ये गाइज ट्वेंटी ट्वेंटी एडिशन है, कोई और एडिशन नहीं है, मतलब जो आजकल ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आ गया था हमारा वो वाला एडिशन है ये। तो गाइज जो नए एम वन प्रो मैक्स वगैरह आए हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, वो वाला नहीं है, ट्वेंटी ट्वेंटी एडिशन है। तो गाइज एकदम मतलब अलग ही लेवल मशीन है, मैं स्टार्ट होने से पहले ही बता दूं, अलग ही लेवल मशीन है। एम वन जो चिप निकाली है ना एप्पल ने, वर्थ इट है ए टू जी। गाइस ये है हमारा लैपटॉप, देख सकते हैं आप। मैं इसकी स्पेसिफिकेशंस बता देता हूँ। जो हमारा M one pro twenty twenty edition है हमारा ये, तो इसका गाइस स्पेसिफिकेशंस बता देता हूँ मैं आपको। ये है गाइस हमारा 13.3 inches retina display with 8 core CPU, जिसमें से आपके 4 परफॉर्मेंस कोर्स होते हैं और 4 एफिशिएंसी कोर्स होते हैं। 8 कोर जीपीयू होता है हमारा और 16 कोर न्यूरल इंजन है इसमें। हमारा एम वन वाला चिपसेट है गाइस, इसमें जो एप्पल ने खुद के लिए रिलीज़ करा था एम वन सिलिकॉन। इसके साथ गाइस आपको मिल जाता है 61 वॉट का पावर अडेप्टर, जो कि गाइस काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। इससे फ़ोन वगैरह भी चार्ज करेंगे इफ़ आपकी ओरिजिनल डाटा केबल है जब भी करना, विद दिस आपका फ़ोन भी ख़राब नहीं होगा एंड फास्ट चार्ज भी करेगा। तो इसको भी अब रख देखते हैं हम साइड में और हम देखते हैं अब हमारा लैपटॉप, जिसके लिए हमने प्रॉपर ये वीडियो बनाई है। यहाँ से ये यहाँ पर हमने ट्रांसपेरेंट स्किन चढ़वा रखी है प्रॉपर, ताकि स्क्रैच वगैरह ना आए। यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी स्किन वगैरह है गाइस इस पर, तो प्रॉपर पूरे लैपटॉप पे स्किन है ताकि स्क्रैच वगैरह ना। एल्यूमिनियम फिनिश है, इस वजह से मैंने थोड़ा समझा कि स्किन की जगह मैं कोई और प्रोटेक्टर की जगह मैं ये चढ़ाना चाहूँगा। और ये भी प्रॉपर अगली वीडियो में बताऊँगा कि why I chose this instead of cover वगैरह, जो आजकल केस आ रहे हैं, जो बॉडी आ रही है मैकबुक वगैरह की, वो क्यों नहीं चूज़ करा मैंने, ये क्यों चूज़ करी, तो वो भी अगली वीडियो में बताऊंगा। अभी के लिए प्रॉपर मैं आपके इन तीन क्वेश्चंस का आंसर कर दूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो गाइज अब हम आ जाते हैं क्वेश्चंस पे जिसके लिए हमारी ये वीडियो बनी है प्रॉपर, जिसके लिए मैंने सोचा कि यार बनानी चाहिए वीडियो। पहला क्वेश्चन है गाइज हमारा, why MacBook Pro. So guys basically अगर आपका टास्क जो है थोड़ा सा ज़्यादा वर्कलोड बेस होता है कि मतलब आपको एडिटिंग करनी है, सबसे बेसिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आती है हमारी एडिटिंग। अगर आपको एडिटिंग करनी है और आपका एकदम नॉर्मल एडिटिंग नहीं है कि आपने सिर्फ एक घंटा करी, पूरे हफ्ते में आप तीन चार बार एडिट करें एक एक घंटे की, तो वर्थ इट है। macbook Air पे जाइए, टू फिफ्टी सिक्स जी बी लिए, सेवन कोर वाला लीजिए, एट्टी थ्री थाउजेंड का गाइस, अभी भी पैसे बचेंगे आपके। ये हमने लिया था एक लाख बारह हज़ार रुपये का, तो आपके इतने ज़्यादा पैसे बचेंगे। बट अगर आपको ऑफिस वर्क नहीं करना, आपको एडिटिंग वगैरह करनी है, थोड़ा आपका एफिशिएंट वर्क है, मतलब कि थोड़ा ज़्यादा आपका मुश्किल टास्क होते हैं, तो आपको गाइज macbook Pro लेना चाहिए। अब मैं बताता हूँ क्यों। क्योंकि गाइज जो आपने ऑनलाइन रिव्यूज़ वगैरह देखे होंगे ना, वहाँ पर गाइज नॉर्मली एसी पूरे दिन चलते होंगे। ये गाइज सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। वहाँ पर आपका प्रॉपर एसी वगैरह हर रोज़ चलते रहते होंगे, पूरे दिन चलते रहते होंगे, जो आपने ऑनलाइन देखा है, क्योंकि अंग्रेज़ वगैरह होते हैं वहाँ पर थोड़ा आपका ठंडा भी रहता है आपका as comparatively to India. जैसे जैसे हमारा जून हिट करता है, अभी तो बहुत ज़्यादा इसकी मतलब इतनी बॉडी ठंडी रहती है ना कि मेरे को कभी कभार मतलब थोड़ा टाइम लगता है कि थोड़ा गर्म है जब मैं काम करना स्टार्ट करूँ। और वही जब थोड़ा गर्मी हिट करती है हमारी, जैसे मई जून आ गया, तो लैपटॉप एकदम गर्म हो जाता है गाइस, क्योंकि जब इतना गर्म टेम्परेचर होता है, और हम तो मेरे को पता है कि कोई भी आप में से और हम में से पूरे दिन एसी नहीं चलाता होगा, थोड़ा एफिशिएंट तो होंगे यार, आप भी पूरे दिन एसी नहीं चला सकते। और अगर आप एडिटिंग कर रहे हैं ना, ये हीट अप करेगा। और लोग सबसे बड़ी गलती यही करते हैं कि macbook Air लेते हैं। तो गाइज हमारे INDIA के पर्पस के लिए ना, जहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, इवन एप्पल की वेबसाइट पे भी ना देखिए लिखा हुआ है, ये प्रॉपर स्पेसिफाइड है कि कितने टेम्परेचर पे कितना इसका वर्क स्टार्ट करेगा फ़ैन और कितना नहीं। तो अगर macbook Air में फ़ैन ही नहीं होगा तो वो स्टार्ट कैसे करेगा? और INDIA के लिए तो गाइज बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो हीट अप करेगा, फिर परफॉर्मेंस आपकी लो हो जाएगी। तो अगर आप एडिटिंग करना चाहते हो और आपका थोड़ा हार्ड टास्क है कि मतलब आपको पूरे दिन करनी है, मतलब मिनिमम टू मिनिमम आपको चार से पाँच घंटे आप एडिटिंग कर रहे हैं पर डे, जैसे मेरा टास्क होता है मैं पक्का करता हूँ, मेरी हफ्ते में कम से कम छः छः सात सात घंटे भी मेरा लैपटॉप चलता रहता है, मैं कुछ ना कुछ करता रहता हूँ। चार घंटे की तो मीडियम मिनिमम एडिटिंग होती है, फिर उसके बाद नॉर्मल मेरे टास्क होते हैं हर रोज़ का मेरा। तो गाइज़ इसलिए MacBook Pro worth it है, क्योंकि गाइज़ इसमें फ़ैन अब परफॉर्मेंस लो नहीं होगी। और गाइज़ सबसे बड़ी बात, इसका जो फ़ैन होगा हीट निकालेगा आपका एक्स्ट्रा, जो कि आपकी परफॉर्मेंस लो तो होने नहीं देगा और मैकबुक मतलब लैपटॉप को भी ख़राब होने नहीं देगा। गाइज मेरे पास ही देखिए एक एसूस का लैपटॉप भी है, यह Asus TUF F fifteen, under sixty thousand ना, इससे बेस्ट लैपटॉप ढूंढ के दिखा दो मान जाऊंगा। परफॉर्मेंस इससे बेस्ट लैपटॉप ना अंडर सिक्सटी थाउजेंड का, अंडर सेवेंटी थाउजेंड भी कोई नहीं मिलेगा आपको टफ एफ फिफ्टीन। ये भी मेरा ही लैपटॉप है गाइज, ये मैंने पहले यूज़ करता था इसको, तो थोड़ा मेरे को इसमें अलग अलग चीज़ें मिली तो इसलिए मेरे को थोड़ा मज़ा नहीं आया। ये भी मेरा खुद का ही है, देख सकते हैं आप, प्रॉपर अभी भी एकदम नई जैसी कंडीशन ही है, अभी ही लिया था मैंने। तो गाइज़ ये लैपटॉप ना under sixty two seventy thousand ये है, अगर आपको लेना है ना ये लीजिए टफ एफ फिफ्टीन, बट थोड़ा आपका बजट ज़्यादा है और आपको चाहिए long term investing, video editing, सबसे मेन बात आ जाती है वीडियो एडिटिंग, तो हम लेंगे हमारा MacBook Pro। अब इसको भी रख देता हूँ साइड में। बस आगे बढ़ने से पहले गाइज आपको मैं दिखा दूँ कि इसके फ़ैन आउटपुट देखिए, जब जब इसमें से हवा निकलेगी गर्म होगा, तो ये देख सकते हैं आप, जिसके लिए टफ है फिफ्टीन मतलब टफ सीरीज़ फेमस है, ये देख सकते हैं आप। यहाँ से हीट सिंक है इसका, यहाँ से देख सकते हैं आप, यहाँ पर फैंस वगैरह है प्रॉपर, पीछे भी देख सकते हैं आप, ये रहा फैन हमारा। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर दिया था मैंने आपका कि MacBook Pro में फैंस है। अब इसके साथ साथ गाइज आपका आ जाता है कि इफ़ अब फ़ैन वाला तो हमारे को चाहिए, तो गाइज INDIA में टेम्परेचर ज़्यादा होगा, आपकी प्रोसेसिंग भी स्लो होगी, और धीरे धीरे करके गाइज सबसे जो बेसिक चीज़ होती है ना इसकी, वो गाइस सबसे ज़्यादा मुश्किल देती है हमारे को गर्मियों में, जब हमारा हीट अप करता है और अंदर के जो चिपसेट्स वगैरह होते हैं गाइस वो एक नॉर्मल टेम्परेचर के पार जाते रहेंगे ना, तो परफॉर्मेंस लैग तो देगा ही देगा। अंदर के गाइस जो होता है ना हमारा पार्ट्स वगैरह जो होते हैं, हमारी मशीनरी जो होती है वो भी ख़राब होने लगती है। अगर आप इसको सर्टेन टाइम ऑफ पीरियड के लिए उसको उस टेम्परेचर पे करते रहोगे करते रहोगे ना, तो वो प्रॉब्लम देगी ही देगी। और गाइस बहुत ज़्यादा इंस्टेंसेस होते हैं कि लैपटॉप्स अपने आप शट डाउन हो जाते हैं। मैकबुक में तो है ही कि एक नॉर्मल टेम्परेचर पे अपने हार्डवेयर को सेव करने के लिए ये अपने आप को शट डाउन कर लेता है। तो इस इसका ये आंसर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप ध्यान से सुन लीजिए कि गाइज एम वन जब इन्होंने चिपसेट बनाई ना, इन्होंने क्या करा कि सारे के सारे जो हमारे हमारे प्रोसेसर्स है, जीपीयू है हमारा, और बाकी जो हमारा पूरा प्रॉपर हमारा सर्किट है वो एक चीज़ से ज्वाइन है। तो अगर गाइज इफ आपकी एक भी चीज़ ख़राब हुई ना, एक भी चीज़, तो प्रॉपर सर्किट चेंज होगा आपका। ये नहीं कि जैसे नॉर्मल लैपटॉप में जैसे टफ एफ फिफ्टीन मैंने आपको दिखाया, उसमें अगर आपकी रैम ख़राब हुई तो आपकी रैम ही चेंज होगी। इसमें गाइस प्रॉपर ज्वाइंड है, तो खर्चा जब मांगेगा ना ये बहुत भारी मांगने वाला है। तो आपको ये चीज़ बहुत ध्यान से रखनी चाहिए कि आपको ओवर हीट तो होने ही नहीं देना लैपटॉप को। तो this is one of the best thing कि इंडिया में क्यों ले, आपके पैसे ही बचेंगे मैकबुक प्रो अगर आप वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं तो। आपका टास्क, आपको मैं पहले ही बता दूं, आपका टास्क पर्पस बेस्ड है कि अगर आप टास्क बहुत ज़्यादा हैवी कर रहे हैं तो आपको मैकबुक प्रो लेना चाहिए। अब गाइज वही हम आ जाते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। तो गाइज थर्ड क्वेश्चन है why MacBook Pro not any other laptop. तो गाइज ये इसलिए लिया मैंने क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि मेरा एक सबसे बड़ा पर्पस है कि वीडियो एडिटिंग मेरे को करनी है और मेरे टास्क थोड़े ज़्यादा परफॉर्मेंस बेस्ड रहेंगे कि जिनमें परफॉर्मेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। मैकबुक प्रो ही क्यों और कोई अदर लैपटॉप क्यों नहीं? क्योंकि गाइस सबसे पहली बात, इसका परफॉर्मेंस तो आपने और जगह देख ही लिया होगा, सब जगह इतनी वीडियोस देखने के बाद ही आपने ये भी वीडियो देखी होगी। तो गाइस सब लोग इसको कमेंट तो कर ही रहे हैं कि हाँ यार ये चीज़ है वर्थ है। अब ये तो हमारा हो गया। अब सेकंड चीज़ मैं आपको बताता हूँ तो बैटरी बैकअप। गाइस इसका जो बैटरी बैकअप है ना, even without connecting to a charger और using laptop for like nearly for only purpose of video editing ना, ये फिर भी बैटरी बैकअप मुझे पंद्रह घंटे का दे देता है। मिनिमम मेरे को दस घंटे का तो इसने अभी तक निकाला ही, ऐसा कभी नहीं हो कि दस घंटे से पहले शट डाउन हो गया हो। और मैंने प्रॉपर हर समय प्रॉपर अच्छी खासी ब्राइटनेस पे यूज़ करके और वीडियो एडिटिंग, मतलब जिसमें जीपीयू और सीपीयू प्रॉपर यूज़ हो रहा है, दस घंटे इसने दिए हैं मुझे हर समय। तो गाइज़ ये बहुत बड़ी चीज़ है आपकी कि अगर आप ये कर रहे हैं तो। ये तो हमारा हो गया मैकबुक प्रो या MacBooks not any other laptop, ये तो हमारा मैकबुक का हो गया। अब गाइज सेकंड चीज़ क्या आ जाती है कि हमारी डिस्प्ले, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, क्योंकि गाइज मैं वीडियो एडिटिंग करूँगा तो मैं कलर ग्रेडिंग तो करूँगा ही, कलर एडिटिंग भी करूँगा। तो गाइज ये ना मैकबुक में आपको सुपर रेटिना डिस्प्ले मिलती है आपको, और कोई लैपटॉप में नहीं मिलती। मतलब अंडर वन लाख में आपको, अगर मैं एसूस पे जाऊँगा ना, आपको I P S H D one forty four hertz की डिस्प्ले मिलेगी, बट I P S मिलेगी गाइज, I P S. तो आपको ध्यान रखना है ये चीज़ का कि आईपीएस डिस्प्ले है, सुपर रेटिना डिस्प्ले नहीं है, तो कलर ग्रेडिंग वगैरह कुछ नहीं होती। मैंने उस पर करके देखी, मेरे को कुछ भी नहीं पता चल रहा था कि मेरा फेस वाइट है कि क्या है। मेरे को फ़ोन पे देखना पड़ रहा था कि इतना ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है, इसलिए मैंने ये लिया क्योंकि मेरे को पता तो चले कि मैं क्या कलर ग्रेड कर रहा हूँ क्या नहीं। तो इसमें सुपर रेटिना डिस्प्ले मिलेगी आपको। तो ये वन ऑफ द बेस्ट चीज़ है आपकी कि आप थोड़ा अगर आप वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं और आपका अगर अभी नहीं तो बाद में स्कोप है कि आप हाँ थोड़ा एडिटिंग की तरफ जाना चाह रहे हैं, आपको परफॉर्मेंस बूस्ट चीज़ चाहिए, तो मैकबुक ही लीजिए और कोई मत लीजिए। फिर आ जाता है आपका क्वेश्चन कि कौन सा लें, तो MacBook Pro is worth it in cases मैंने आपको बता दिया कब नहीं कब ले सकते हैं। सो गाइस करते हैं वीडियो को ख़त्म। कैसी लगी वीडियो बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। ऐसी वीडियोस अगर आपको और चाहिए लैपटॉप्स के ऊपर या नए नए फ़ोन्स के ऊपर तो वो भी हम करते रहेंगे। अगर आपको चाहिए ऐसी वीडियोस तो नीचे बताइए कमेंट सेक्शन में, हम प्रॉपर उसकी रिव्यू देंगे। तो गाइज चल मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।